असलाम अलेकुम एप्रीवन वेलकम टू मैं चैनल स्टिचिंग विदुम्म हभीबा आज मैं आपको पैनल फ्रॉक जक्ट स्टाइल में बनाना सिखाऊंगी तो उसके उपर हम इस तरह का स्टाइल बनाएंगे जिसमें यहां फिलैस लगाएंगे इसके लिए हमने फ्रॉक की साइज के अकॉर्डिंग अब हम इसका ब्लॉक बनाके इसके नेक की साइजिंग करेंगे इसको गोल शेप देंगे इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हमने बेसिक नेक डिजाइन उसमें बताए थे अब हम इसमें जक्ट के लिए पेमाश करते हैं तो पर उसरा हम सिक्स इंच पर लेंगे इसी तरह से ऊपर फिर हम 4 इंच की हाईट पर निशान लगाएंगे और चोडाई में पिर नीचे से 6 लिया है तो उपर हम 8 इंच पर निशान लिये है इस तरह से इन निशानों को लेते हुए हम जकट को शेप देंगे 6 इंच नीचे से है यह मैं रिपीट में मेंशन करके दिखा रही हूँ हूँ कि यह 4-4 इंच का लेंध वाइज हमने निशान लिया है इस तरह से यहां से हमने पहला 3 इंच पर दूसरा 6 इंच पर और तिसरा निशान हमने 8 इंच पर लिया है तो इस तरह से इन निशानात की मदद से हम अपनी जकेट को शेप दे लेंगे पिगिनर्स के लिए ये तरीका बहुत आसान होता है अगर आप इस तरीके को फालो करते हैं तो आप बहुत आसानी से ये डिजाइन बना सकते हैं इस तरह से चॉक से आप इसको शेप दे लें उपर से नेक के पास जाकर आपने कॉर्नर कट नहीं करना उसका जॉइंट आपस में अलग नहीं होना चाहिए इस तरह से हम अब इस डिजाइन को कट कर लेंगे तो फ्रेंड्स इसमें आपको किसी किसम की मुश्किल पे शायए तो आपको मेर्स में आकर क्वेस्टन कर सकते हैं इस तरह से मैंने जैकेट को शेप दे ली है और इसका जो नेक साइज है वो मैंने कट नहीं किया अब हम बुक्रम देंगे और बुक्रम के उपर अपनी जैकेट को हमने शेप दिया है उसको इसी तरह डबल फोल्डिंग में बुक्रम के उपर रखेंगे इस तरह से बुक्रम के उपर प्रॉपर तरीके से इसको सेट करते हुए हम कैंची से इसको इसके साइज के मताबग कट कर लेंगे इस तरह से हम नेक लाइन भी कट कर लेते हैं और वन इंच पर हम मार्किंग करेंगे इस तरह के बेसिक नेक डिजाइन वाली वीडियो में मैंने आपको मेंचन किया था कि जो भी हम नेक डिजाइन कट करते हैं तो इसको इसी तरह वन इंच का मार्जन देते हुए एक्स्ट्रा वुक्रम को कट कर लेते हैं इस तरह ये बहुत इजी रहता है अब हम इसको अपनी जैकेट वाले कपड़े पर आइरन कर लेते हैं ये फ्रेंड्स मैंने रेबदार कपड़ा लिया है और इसको भी मैंने उन्च चोड़ा काट लिया है इस तरह से रेबदार कपड़े की आफ तीन चार पीसीज आफ आफ इन्च पर काट लें और इनको आपस में जैकेट करते हुए एक लंबी पती तियार कर लें ये मैंने तियार कर ली है इस तरह से ये हमने जाकट का फैब्रिक की है इसकी सीधी साइट और जो हमारी फ्राग की बॉड़ी है उसकी उल्टी साइट को उपर नीचे रखते हुए इस तरह हम भुर्ण के साथ साथ सिलाई लगा लेंगे और इस तरह से यह हमारा neck line ready हो जाएगा इस तरह से neck line की sizing चेक करते हुए हम इस applied को complete करते हैं अब हमें इसके जो extra fabric है इसको cut कर लेंगे और इस तरह से इसको सीधा करते हुए हम इसकी बारीक मघजी निकालते हुए इसको सलाही लगा लेंगे इस तरह से इसी नीची वाले कपड़े को हम बारी किनारा चोड़ते हुए सलाई लगाएंगे तो मगजी की शेप में आ जाएगा इस तरह से ये हमारा फ्रेंस नेक लाइन बन के रेडी हो गया है जैसा कि आप देख सकते हैं ये बहुत नीच नेक लाइन रडी हुआ है अब हमने जो अरेवदार फैबरिक लिया है उसको हम जैकेट की शेप देने के लिए इसमाल करेंगे तो इसमें ये खियाल रखें कि जो अरेवदार फैबरिक है उसको हमेशा नीचे रखा जाता है और इस तरह से अरेवदार फैबरिक को नीचे से उंगली से सेट करते हुए इसकी हम पाइपिंग बना लेते हैं तो फ्रेंट्स इस तरह बिल्कुल किनारे पर सलाह लेते हुए हम इसकी पाइपिंग निकालेंगे अगर आपको महसूस होता है कि आपने कहीं से सलाह थोड़ी चोड़ी लगा दी है तो आप उसको कैंची से कट करके उसका किनारा बारी कर लीजिए इस तरह से हम औरेपदार कपड़े को नीचे रखते हुए जैकेट के चारों तरफ सलाह लगा लेंगे इस तरह से इसका ये आप देख सकते हैं जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको मैं कैंची से नीट कर इसमें ख्याल रखिए कि आप एक्स्ट्रा धागे को ना कार दीजिए इस तरह से एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करते हुए हम अपनी पाइपिंग सीधी कर लेते हैं इसमें फ्रेंड्स जो हमने कॉर्नर्स लिए हैं या जहां पर सर्कल शेप आई है तो वहां पर हम छोटे छ कट्स लगाएंगे तो इस तरह से यह बहुत नीट पाइपिंग तियार हो जाएगी इस तरह से आप जैकेट को चारों तरफ से पाइपिंग के साथ साथ ब्लैक फैब्रिक के ऊपर किनारे पर सलाई लिगाते जाए इसका यह जो कॉर्नर्स हैं यहां पर जो हमने पाइपिंग है इसको भी कट करना है इस तरह से जैकेट्स में जितनी जगह पर भी कॉर्नर्स आये हैं तो आप उनको कट कर ले और इस तरह से उंगली की मदद से इस कॉर्नर पर इस तरह से शेप देते हुए आप सलाई लिगाएं तो इस तरह से यह कॉर्नर बहुत प्यारा बनता है तो फ्रेंड्स ये बहुत एजी वे है जैकेट को पाइपिंग लगाने का आप इस तरह से अपने घर में बनाएं और आप हमें कुमेंट्स में बताईएगा कि आपको ये स्टाइल कैसा लगा इस तरह से मैंने ये पाइपिंग मुकमल कर ली है अब फ्रेंड्स हमें इसके साथ लेस टेस्ट करेंगे फ्रेंड्स आप यहां पर लेस इस्तमाल करते हुए ये खियाल रखें कि लेस इस तरह किलें कि जिसकी फोल्डिंग असानी से हो सके तो लेस को मैं नीचे रखूंगी और इस तरह इसके उपर जाकर रखते हुए पाइपिंग के साथ साथ मैं बिल्कुल किनारे पर सलाई लूँगी तो इस तरह से जहां पर कॉर्णर आएगा वहां पर मैं लेस को नीचे से थोड़ा सा डीला करते हुए अकठा करते हुए लूँगी ताके इसकी फोल्डिंग इजी ली हो जाए यह देखें उंगली की मदद से थोड़ा से लेस को पीछे हटा लीजिए तो इस तरह इसका कॉर्णर शेप अच्छा आएगा इस तरह से थोड़ी सी लेस पीछे हटाते हुए आप इसके कॉर्णर से लेंगे इस तरह से इसके में साथ हाफ इंच पर डबल सलाई लगा लूँगी ताके इसके नीचे जो पाइपिंग है और एक्स्टा फैब्रिक है वो सलाई के अंदर दब जाए इस तरह से यह मैं पूरी जाकेट को कम्प्लीट कर लेती हूँ तो फ्रेंड्स इस तरह से यह एक्स्टा फैब्रिक भी सारा हमने सलाई में दबा दिया है अब हम इसके साथ इसका बैक पाट अटेच करेंगे इस तरह से इसके उपर रखते हुए हम बैक पाट को दोनों तरफ से फिटिंग की सलाई लगाएंगे और उपर से तीरा ज्वाइंट कर लेंगे अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए इस तरह से हमने जो फिटिंग के निशानाद पर मार्किंग की है वो भी कर लेंगे अब हमने इसके पैनल जोइंट करने हैं तो पैनल के लिए इसमें दो चीज़े होती हैं पैनल की एक साइड बिलकुल सीधी होती है और एक औरेब वाली होती है तो आपने इस चीज का ख्याल रखना है कि औरेब वाली साइड पर सीधी साइड वाला पैनल लगाएंगे तो इस तरह से मैं एक पैनल की औरेब वाली साइड लूँगी और दूसरे की सीधी साइड उसके साथ जॉइंट करूँगी और हमेशा उपर से नीचे की तरफ लगाते हुए आएं क्योंकि जो औरेव वाला फैबरीक होता है वो हाफ इंच नीचे से बढ़ जाता है तो इसलिए इसको हमेशा उपर से लगाते हुए स्टार्ट करें इस तरह से एक पीस औरेवदार और एक बिल्कुल सीधा इसको मैंने अपस में जॉइन कर लिया है तो इस तरह से इसके मैं एट पैनल तियार करूँगी नेक्स्ट फिर मैं औरेव के उपर सीधा पीस सलाई करूँगी तो इस तरह से ये मैंने एट पैनल जॉइन कर लिये हैं इसी तरह से मैं इसका बैग पार्ट भी डेडी कर लूँगी और ये आप देख सकते हैं नीचे हाफ वीरेब साइड से फैड्रीक बच गया है तो उसको हम इस तरह से निट ली कट कर लेंगे सेम इसी तरह बैग पार्ट भी हम डेडी कर लेंगे अब इसमें हम अपना वेस्ट साइज लेंगे जो 15 इंच है और इसी तरह से जो हमने पैनल जॉइंट किये हैं इनको भी हम इस तरह से डबल फोल्डिंग करते हुए 15 का हाफ 7.5 हो जाएगा तो हम 7.5 पर ही हम मार्किंग कर लेंगे इस तरह से नीचे वारे पार्ट पर हम 7.5 पर मार्किंग करेंगे इसको दोनों साइड पर मार्किंग करते हुए इस तरह से हम स्टिच लगा लेंगे तो फ्रेंड्स बहुत चोटे चोटे पॉइंट्स पॉइंट ओट करने का मतलब यही होता है कि बिगिनर्स के लिए असानी की जाए तो इस तरह से जो हमने बॉड़ी का सेंटर है उसको भी मा किया है और जो पैनल का सेंटर है दोनों सेंटर्स को अपस में जोईन करते हुए हम इसको चारों तरफ से स्लाई लगा लेंगे तो इस طरह से पैनल को और उपर वाले पार्ट को हमने इसके साथ इस तरह से जोईन कर लिए है इस जिएकट कर लेंगे लंदी कुछ चाहिए इसी पार्ट की शाय सिएकन, रागे कपणक, आपके लिएक्टा अब बादे साज में की आप इसको हटाते हुए हमने बॉडी और पैनल को जॉइंट किया था तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने जॉइंट कर लिया है अब हम फ्रॉग के नीचे बॉर्डर की तरफ आ जाएंगे तो ये बॉर्डर में हम नीचे ब्लैक फैबरीक अटेच करेंगे इस तरह से जो फ्रॉग की किया है उसको मशीन पर रखेंगे और जो हमने फैबरीक लगाना है उसकी सीधी साइड उसके ऊपर रखेंगे इस तरह से हम उल्टी साइड पर इस तरह इसको जॉइन कर लेंगे चारह तरह से इस की गुम स्लाई लगती है इसका जॉइन नदर नहीं आएगा ये देखें इ क्पडा कर लेंगे इसका जॉयंट कर लेंगे एब इस द्रत हैं अंदर शुप जाएंगे इस तरह से यह आप देख सकते हैं बहुत नीट इस तरह से जॉइंट लगता है इस तरह आप रॉक के चारों तरफ इस तरह जॉइन कर लें यह मैंने जॉइंट कर लिया है देखें इसमें गहीं भी जो आपको असलाई है वो नज़र नहीं आएगी तो यह इस तरह से बहुत प्यारा लगता है तो फ्रेंस यह हमारा जैकेट वाला पैनल फ्रॉक रेडी हो गया है अब हम इसके साथ स्लीव जॉइन करेंगे तो स्लीव को आप देख सकते हैं मैंने अपनी साइज के मताबग निशनात लगा लिये हैं इस तरह से मैंने शोल्डर का साइज ले लिया है शोल्डर और बॉड़ी की जो फ्रंट कटिंग की जाती है जिसका डिफरेंस होता है उस चीज का ख्याल रखते हुए आप इसके साथ जॉइन कर लीजिए नीचे से मैंने इसकी सलाई लिखा कि इसको रैडी कर लिया है तो अब मैं इसके साथ शोल्डर जॉइन करना आपको सिखाऊंगी तो इस तरह से बॉड़ी का सेंटर लेते हुए जहां पर चस्ट साइज के निशानात लगा जाते हैं वहां पर आप बाजू का भी जॉइन लगाना स्टार्ट करेंगे और जॉइन लगाते हुए इस पार्ट को आप इस तरह से रोल बना कर साइट पर कर लेंगे इस तरह से हम बाजू को जॉइन कर लेंगे बाजू का सेंटर और शर्ट का सेंटर ब्रापर करते हुए इसको सलाई लगाएंगे इस तरह फ्रेंड्स कभी आगे वाला गला पीछे नहीं गिरता अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए इस तरह से हमने ये बाजू रडी कर लिये हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहां पर मैंने इस फैबरिक को तुकौन बना कर साइट पर कर दिया था तो इस तरह से यहां पर चुनट नहीं मनता और ये बहुत नीटली अटैच होता है तो फ्रेंड्स ये बीगिनर्स के लिए मैंने बहुत डीटेल से वीडियो बनाई है अब मैं बैक नेक लाइन को टू इच पर मार्किंग करते हुए गोल शेफ देते हुए बैक नेक लाइन बना लूँगी इस तरह से ये अरेवदार फैबरिक लिया है मैंने तो अरेवदार फैबरिक हमेशा नीचे रखा जाता है इस तरह से हम बैक नेक लाइन रडी करेंगे तो बीगिनर्स के लिए मैंने ये बहुत डीटेल वीडियो बनाई है उमीद है आपको पसंद आएगी इस तरह से किनारे को फोल्ड करते हुए हम छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे इस तरह इसकी गोल शेप अच्छी आती है और इस तरह हम नीचे वाले कपड़े को बाहर की साइड पर निकालते हुए एक स्टिच लगा लेंगे तो इस तरह आटोमेटिकली इसकी शेप राउंड हो जाती है इस तरह से इसको राउंड शेप में हम स्टिच लगा देंगे आप चाहें तो आप यहां पर दुर्पाई भी कर सकते हैं यह आपकी अपनी जॉइस है मैं इसको सलाई लगाऊंगी और इस तरह इसके किनारे की सलाई को जो शॉल्डर की सलाई है उसको इसके अंदर दबाते हुए हम नीटली सलाई में कम्प्लीट कर लेंगे तो फ्रेंड्स इस तरह यह हमारी शेट रेडी हो गई है उमीद है आपको पसंद आएगी तो फ्रेंड्स अगर आपने इसकी कटिंग के वीडियो देखनी हो तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उमीद है कि आपको इसके तमाँ पॉइंट्स मैं अच्छी तरह समझा पाई हूँ सी यू इन मैं नेक्स वीडियो अलाहफेज